नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपको लौहतुला नामक भाग दूसरा लेकर के आऊंगा, तो आज हम लोग लौहतुला जो हमारा पाठ चल रहा है उसका भाग दूसरा करने वाले हैं। आप लोग तैयार हो जाइएगा, अपनी पुस्तक अपने पास रखिएगा, ध्यान रखें। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक बात करना चाहता हूं, जो magnet brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही अच्छे तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार किए गए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा के लिए उत्तम और उत्कृष्ट अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। उनकी जानकारी आपको कैसे मिलेगी, आपको संपर्क कैसे करना होगा, वो मैं आपको बताता हूँ। लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जैसे ही जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। शीघ्रता करें, जल्दी करें, परीक्षा में उत्कृष्ट अंक लाने के लिए ये बहुत ही अचूक निशाना साधने वाला रामबाण इलाज है, ध्यान रखिएगा। आज की क्लास हमारी है, ध्यान रखें कि कक्षा नौवीं संस्कृत Shemushi प्रथमो भाग लौहतुला अनुवाद भाग दो। चलिए आगे मैं बात करूंगा, हम लोग कहां तक पहुंच चुके थे। वह बालक को एक शिला में बंद करके, वो एक गुफा में बंद करके आता है, और किसके द्वारा, एक बृहत शिला, बड़े पत्थर के द्वारा उस पर्वत की गुफा को बंद करके लौट करके आ जाता है। यहां तक हम लोग कहानी को पूरा कर चुके थे। अब तीसरे नंबर के पैराग्राफ से हम कहानी को आगे बढ़ाएंगे। आप लोगों को याद है ना कौन-कौन इसके पहले वाली क्लास को देख चुका है और पढ़ चुका है, वो मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताएं और वीडियो को लाइक करते जाएं, शेयर करते जाएं, क्योंकि लोहे की तराजू यहाँ चूहों के द्वारा खाई गई है और बच्चे को बाज के द्वारा हरण कर लिया गया है। तो आनंददायी कहानी है, मजा आएगा आपको। चलिए तीसरे नंबर का पैराग्राफ कहता है, सह श्रेष्ठी पृष्ठवान भो अभ्यागत कथ्यताम कुत्र मे शिशु यः त्वया सह नदीम गतः इति। सः अवदत् तौ पुत्रा नदी तटात् शयनेन हर्ता इति श्रेष्ठी अवदत्। मिथ्यावादिनः किं क्वचित् सेनो स्यानो सेन सेनो बालम हर्तुम शक्नोति तत् समर्पय मे सुतम अन्यथा राजकुले निवेदिष्यामि इति स्व अकथयत्। भो सत्यवादिनः यथा सेनो बालम न नयति तथा मूषिका अपि लोह घटितां तुलां न भक्षयन्ति तद तदर्पय मे तुलां यदि दारकेण प्रयोजनम इति। ठीक, समझ में आ गया? समझ में आया? मतलब सीधा सीधा संपर्क उसने कह दिया है, तदर्पय मे तुलाम, दे दो मेरी तराजू, अगर पुत्र से प्रयोजन है, पुत्र से कोई प्रेम है तो उसने स्पष्ट नहीं कहा प्रेम के लिए, लेकिन पुत्र से कोई तुम्हारा प्रयोजन है तो कोई कारण है पुत्र से तो जल्दी से दे दो, मतलब संकेत वहीं पर कर दिया। अब देखना आगे क्या कहता है। सा श्रेष्ठी, उस सेठ के पूछने पर, उस सेठ ने पूछा, भो अरे अभ्यागत, आए हुए अतिथि, कथ्यताम कहो, कुत्र माने कहा, मैं माने मेरा, शिशु माने बालक, यह माने जो, तोया माने तुम्हारे, सह माने साथ, नदी माने नदी को, गता माने गया था। सह अवदत, वह बोलता है, कौन? वह बनिए का पुत्र जीर्णधन बोलता है, तव पुत्रा नदी तटास्यनो हृता, तुम्हारा पुत्र नदी के तट से, नदी के किनारे से, सेनो सेनेन माने बाज के द्वारा, हृता माने हरण कर लिया गया। श्रेष्ठी अवदत, सेठ बोला, मिथ्यावादी ना, तुम झूठ बोलते हो। किम क्वचित सेनो बालम हर्तुम शक्नोति, क्या कभी बाज बालक को हरने में सक्षम हो सकता है, या बाज के द्वारा बालक का हरण किया जा सकता है? तत्समर्पय, तत्समर्पय में सुतम, तुम मुझे मेरा पुत्र, समर्पय माने सुतम माने पुत्र को, और मैं माने मुझे, और समर्पण माने समर्पित कर दो, दे दो, अन्यथा राजकुले, अन्यथा मैं राजकुल निवेदिष्यामि, राजकुल में राजा के पास जाकर के निवेदन करूंगा। इति स्वकथयत, तब वो कहता है, वह क्या कहता है, भो सत्यवादिना, तुम सत्य कहते हो, तुम सत्य कह रहे हो और तुम सत्य बोलते हो। यथा माने जैसे सेनो बालम न नयति, जैसे बाज बालक को नहीं ले जा सकता, तथा माने वैसे मूसिका अपि, चूहे भी लोह घटिताम तुलम न भक्ष्यन्ति, लोहे से बनी तराजू को नहीं खा सकते हैं, नहीं खाए खा सकते हैं। तदर्पय दे दो, तदर्पय दे दो, मैं माने मेरी, तुलाम माने तराजू को। यदि दारकेण प्रयोजनम, यदि दारकेण माने पुत्र से, प्रयोजनम माने प्रयोजन है, इति, यदि तुम्हें अपने पुत्र से प्रयोजन है तो मेरी तराजू दे दो। देखो अब व्याकरणात्मक टिप्पणी को देखिए। शाह माने वह, प्रथमा का एक वचन, श्रेष्ठी माने सेठ, पृष्ठवान, पृष्ठ धातु से पृष्ठवान बना हुआ है, कितवतु कितवतु प्रत्यय लग करके पृष्ठवान बन गया। भो में संबोधन लगा हुआ है अभ्यागत, अभि प्लस आगत बराबर अभ्यागत, तो यण संधि भी है और यहां पर क्या लगा हुआ है आपका, संबोधन भी लगा है, अभि प्लस आगत बराबर अभ्यागत, अभि प्लस आगत दिया हुआ है।
अ भ ई आगत हो गया, ई के स्थान पर या हो जाएगा, आ और भा आपका ज्यों का त्यों, आगत आपका ज्यों का त्यों रहेगा, आगत। ठीक, अब इसको क्या करोगे आप, वर्ण सम्मेलन कृत्य, तो अभ्य और आ मिल जाएगा अभ्यागत, बन जाएगा अभ्यागत, तो यण संधि हो जाएगी। और देखिए संबोधन का चिन्ह लगा हुआ है, ये लगा हुआ है, ये संबोधन, संबोधन लगा हुआ है। फिर इसके बाद कथ्यताम, कथ्यताम में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है। कुत्र माने कहाँ, मे माने मेरा, और शिशु माने शिशु, में लगा हुआ है, ध्यान रख लेना। षष्ठी का विकल्प वैकल्पिक रूप अस्मत् का, और शिशु में प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, यह में प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा है। त्वया, त्वम त्वाम त्वया, तुम्हारे द्वारा या तुम्हारे साथ, नदी गता तुम्हारे साथ, तो ये तृतीय विभक्ति का युष्मद का रूप लगा हुआ है, सह के योग में तृतीय लगी हुई है। नदी में द्वितीय विभक्ति, नदी नदीम नद्या नद्यै नद्याः नद्याः नद्या बन जाएगा। गतः गम धातु इति सह अवदत, वह बोला, अवदत लंग लकार का रूप लगा हुआ है, तो षष्ठी विभक्ति का युष्मद का रूप लगा हुआ है, ध्यान रखिएगा। और ये बनेगा हमारा त्वम त्वाम त्वया तुभ्यम त्वत तव त्वयि बन जाएगा। पुत्रः में प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, पुत्रः। नदी तटात में पंचमी का एक वचन रूप लगा है, नदी तटात। ठीक, सेनेन में स्यनेन, सेनेन तृतीय विभक्ति का एक वचन, सेन माना होता है बाज, और सेनेन माने बाज के द्वारा हृता हरण कर लिया गया, हरि धातु से हरण करने के योग में श्रेष्ठी प्रथमा का एक वचन, अवदत लंग लकार, लंग लकार का रूप लगा हुआ है। और मिथ्यावादिना में फिर से संबोधन लग गया है, मिथ्यावादिना में फिर से देखें मिथ्यावादिन संबोधन का एक वचन, किम माने क्या, क्वचित सेनो क्या कभी कोई, से से न माने यहां देखो प्रथमा का एक वचन बाज, पीछे बा बकरी होने की वजह से बा होना पाफा बा, तीसरा वर्ण होने की वजह से विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया। बालम में द्वितीय विभक्ति और हरतुम में हिरी धातु और तुमुन प्रत्यय से बना हुआ है, यहाँ पर गुण होकर के तुमुन प्रत्यय से बना गया है यहाँ हर तुम, हिरी धातु और तुमुन प्रत्यय, तुमुन प्रत्यय ना की और ऊ की संज्ञा हो जाएगी, तुम शेष रहेगा, क्या रहेगा, तुम शेष रहेगा, और हिरी धातु यहाँ रहेगी। लेकिन हिरी धातु में री है ना, तो री को क्या हो जाएगा, अर हो जाएगा, री को हो जाएगा अर और बचेगा तुम। हा आधा हो गया है तो आ मिल जाएगा, तो बन जाएगा हर, और यहाँ हो जाएगा तुम। जब इसको हम एक साथ करेंगे तो रकार जाएगा ऊर्ध्वगमन, तो बनेगा हर और माँ हो जाएगा बिंदी में। लेकिन यहाँ माँ बिंदी में क्या हुआ है, पीछे उसमें व्यंजन है, इसीलिए व्यंजन वर्ण होने की वजह से मकार का अनुस्वार हो गया है। लेकिन यहाँ अगर आप साथ में ऐसे भी लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, हर तुम, ठीक। चलिए, सकनोति सकनुतः सकनुवंती, ये हमारा लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बना हुआ है। सक धातु है सकने के अर्थ में, ठीक। तो सकनोति सकनुतः सकनुवंती बनता है। तत् समर्पय, में माने मेरा, सुतम माने पुत्र को, तो सुता सुतम, सुतः सुतम सुतेन, ऐसे बनेगा रूप। जैसे राम के बनते ना, सुतः सुतम सुतेन सुताय सुतात सुतश सुते, बिल्कुल राम के समान चलेंगे। और यहां सुतम बना हुआ है द्वितीय विभक्ति, देखिए सुतम अन्यथा, अन्यथा राजकुले सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, राजकुले लगा हुआ है ना। निवेदिष्यामि लृट लकार भविष्य काल की बात कर रहे हैं, ठीक। निवेदिष्यामि उत्तम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है, निवेदिष्यामि इति सो अकथयत, सो कथयत, सो कथयत। तो यहां पर भी आपकी विसर्ग संधि है, विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया है और अकथयत का आ यहां अवग्रह के रूप में आ गया, ठीक। तो यहां पहले ऐसे होगा साह प्लस अकथयत, अकथयत दिया हुआ है, और यहां पर देखें विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाएगा और अकथयत का आ ऐसे अवग्रह के रूप में कथयत बन जाएगा, स्वकथयत। भो सत्यवादिन, भो माने अरे सत्यवादिन, भो सत्यवादिन। तो यहां पर भी आप देख रहे होंगे संबोधन रूप लगा हुआ है। यथा माने जैसे, यथा का मतलब जैसे, और सेन प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है, ध्यान रखें सेन। और बालम में द्वितीय विभक्ति, बालक को न माने नहीं, नहीं, और नी धातु नयति, नी धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप, नयति नयता नयंती। तथा माने वैसे, मूसकाह चूहों के द्वारा, मूषकाह भी चूहे भी, लोहे घटिताम लोहे के द्वारा बनी, प्रथमा का बहुवचन, अपि माने भी, लोहे घटिताम माने लोहे से बनी, तुलाम माने तराजू को, द्वितीय विभक्ति, ना माने नहीं, भक्ष्यति भक्ष्यता भक्ष्यंती, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप। तदर्पय, तत् अर्पय दे दो, मैं माने मेरी, तुला माने तुला को, तुलाम में द्वितीय विभक्ति। यदि दारिकेण में तृतीया का एक वचन, प्रयोजनम माने कारण, अगर कोई प्रयोजन कारण हो पुत्र से तो फिर मेरी तराजू को मुझे दे दो। इतनी बातचीत हो रही है, देखो झगड़ा हो रहा है दोनों में। शब्दार्थ को देख लीजिए, शब्दार्थ में क्या कहा हुआ है इन्होंने। बणिजा का मतलब होता है व्यापारी द्वारा, पृष्ठा का मतलब पूछा गया, स्यनेन का मतलब होता है बाज के द्वारा, हृता माने हरण किया गया, मिथ्यावादिना माने झूठ बोलने वाले, क्वचित माने कहीं, क्वचित का मतलब कहीं, समर्पय माने दो, सुत माने पुत्र को, दारकेण माने पुत्र को, पुत्र से मैं माने मेरी, यथा माने जैसे, मेरी क्या बोले तराजू। अर्थ देखिएगा, अर्थ में क्या कहा गया है। उस व्यापारी ने पूछा कि हे अतिथि कहो मेरा बालक कहाँ है जो तुम्हारे साथ नदी पर गया था, जो तुम्हारे साथ नदी पर गया था। वह बोला तुम्हारा पुत्र नदी के तट से बाज के द्वारा हरण कर लिया गया है। सेठ बोला झूठ बोलने वाले क्या कहीं बाज बालक को हरण हरण करके या चुरा सकता है? तो मेरा पुत्र लौटा दो, अन्यथा राजकुल अर्थात राजा से मैं निवेदन करूंगा। वह बोला हे सत्यवादी, जैसे बाज बालक को नहीं ले जाता वैसे ही चूहे भी लोह निर्मित तराजू को नहीं खाते हैं, तो मेरी तराजू लौटा दो यदि पुत्र से तुम्हारा कोई प्रयोजन है। अगर तुम अपने पुत्र से प्रयोजन रखते हो, प्रेम करते हो, तो मेरी तराजू मुझे लौटा दो, मैं तुम्हारा पुत्र तुम्हें लौटा दूंगा। अगर बाज पुत्र को उठा सकता है तो लोहे तराजू को लोहे चूहे खा सकते हैं, लोहे की तराजू को, और अगर बाज पुत्र को नहीं उठा सकता है तो लोहे की तराजू को चूहे भी नहीं खा सकते। देखो दोनों में विवाद होने लगा। अब चौथे नंबर का पैराग्राफ हम लोग आगे बढ़ेंगे। चौथे नंबर के पैराग्राफ में क्या बात की है उन्होंने, देखिए। एवं विवदमानौ तौ द्वा अपौ द्वा द्वावपि राजकुलम गतौ तत्र श्रेष्ठी तारस्वरेण अवदत् भो वंचितोयम वंचितोयम अब्राह्मण्य अनेन चोरेण मम शिशु अपहृतः इति। अथ धर्माधिकारिणा तम अवदन भो समर्पताम श्रेष्ठी सुतः। सो अवदत् किम करोमि पश्यतो मे नदी तटास्यनेन शिशु अपहृतः इति। तच्छ्रुत्वा ते अवदन भो भवताम सत्य न अभिहितम किम श्यनेन शिशुम हर्तुम समर्थो भवति। ध्यान रखें, किम किम, देखो किम स्यनेन शिशुम हर्तुम समर्थो भवति। सीधी सीधी बात कह रहा है, क्या शिशु को, देखिए क्या शिशु को हरने में वह समर्थ होता है? कौन? बोले बाज। चलिए मैं ऊपर से देखिएगा, दोनों में झगड़ा होने लगा है और दोनों कहाँ पहुंच गए हैं? राजा के पास पहुंच गए। राजा के पास पहुंचने पर उनमें क्या बातचीत होती है देखिए, यहां से अर्थ देखेंगे थोड़ा सा। देखिए एवं विवद मानव, मतलब दोनों विवाद करने लगे। क्या करने लगे? विवाद। अब दोनों में झगड़ा होता रहा और तौ माने दोनों, देखें सह तौ ते, मतलब दोनों, और विवद मानव में भी द्विवचनांत रूप लगा हुआ है, तौ में भी द्विवचनांत रूप है, और दो अपि, यहां पर भी अयादि संधि हो गई है, दो माने दोनों, तो यहां पर भी द्विवचन रूप लगा हुआ है। द्वौ प्लस अपि बराबर द्वापि। देखें द्वा, द्वा अलग हो जाएगा, द्वा और औ को अव आदेश हो जाएगा, औ को अव आदेश। ध्यान रखना यहां पर अयादि संधि लग रही है, द्वा हो जाएगा और औ को आव आदेश, एच ओ आई वाई आवा, और अपि, अपि ये बन जाएगा आपका द्वाओ, द्वाओ और आ इसमें मिल जाएगा द्वाओपि, बन गया अयादि संधि। राजकुलम गतौ, बोले राजकुलम राजा के पास, राजा को गतौ माने गए, दोनों राजा के पास पहुंचे, राजकुल पहुंच गए, और तत्र माने वहां, अव्यय श्रेष्ठी माने सेठ, तारस्वरेण माने ऊंचे स्वर में चिल्लाने लगा, ऊंचे स्वर से अवदत माने बोला, लंग लकार रूप लगा हुआ है और तारस्वरेण में तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, तारस्वरेण, तारस्वर में तीव्र और तेज आवाज से अवदत मन बोला। भो संबोधन लगा हुआ है, भो वंचितोयम, वंचितोयम ठगा गया हूं, मैं ठग गया हूं, मैं ठगा गया हूं, मैं ठगा गया हूं। ठगा गया का मतलब किसी ने बेवकूफ बना दिया, मैं ठगा गया हूं। वंचितो, वंचिता प्लस अयम बराबर वंचितो यम, यहां पर आपकी विसर्ग संधि हो जाएगी। वंचिता, देखा जरा, वंचिता प्लस अहम बराबर वंचितोयम, वंचितोहम बन जाएगा, वंचितोहम, वंचितोहम अब्रह्मण्य, अब्रह्मण्य इसके द्वारा, वंचितो, मैं ठगा गया हूं, ठगा हूं। अनेन चोरेण, इस चोर के द्वारा, इस चोरेण तृतीय विभक्ति, तृतीय विभक्ति संबोधन, संबोधन और मम षष्ठी विभक्ति का एक वचन। अहम माम मया मह्यम मत मम मई, षष्ठी विभक्ति का अस्मत् का रूप लगा हुआ है। शिशु में प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। शिशु शिशुम शिशुना शिशवे शिशोह शिशोह शिशौ शिशु। साधु साधुम साधुना साधवो साधोह साधो साधौ हे साधु, बन जाएगा। अपहृता माने हरण कर लिया गया। बोले मैं ठगा गया हूं, मैं ठगा गया हूं और इस चोर के द्वारा मेरे पुत्र को, मेरे शिशु को, मेरे बेटे को का अपहरण कर लिया गया है। मेरे पुत्र का अपहरण कर लिया गया, शिशु का अपहरण हुआ। अब शिशु का अपहरण अथ धर्माधिकारिणा, अथ धर्माधिकारिणा, धर्म प्लस अधिकारिणा, तो यहां पर तो आपका हो गया है बहुवचनांत रूप, और धर्म प्लस अधिकारिणा दीर्घ संधि, धर्म प्लस अधिकारिणा, धर्म प्लस अधिकारिणा, समझ में आ गया? अधिकारिणा, ये धर्म प्लस अधिकारिणा, बार बार समझ में आ गया, धर्म प्लस अधिकारिणा, यहां दीर्घ संधि हो जाएगी आपकी, ठीक है ना, यहां आपकी दीर्घ संधि हो जाएगी। और तम शहतम, शहतम द्वितीय विभक्ति, अवदन, अवदन रूप लगा हुआ है, लंग लकार का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, भो संबोधन रूप लगा हुआ है, क्या लगा है? संबोधन करते हुए शमपर्यताम श्रेष्ठ सुथा। अब वो कह रहे हैं कि मुझे, मैं ठगा गया हूं, ठगा गया हूं, इस चोर के द्वारा मेरे पिता, पिता वो उसका पुत्र का अपहरण कर लिया गया है। इस प्रकार धर्माधिकारिणी, फिर धर्म अधिकारी मतलब जो राजा था उसने कहा कि वो समर्पताम श्रेष्ठी पुत्र, उस सेठ के सुत को, पुत्र को क्या कर दो, समर्पित कर दो। सु अवदत, स्ववदत, वह बोला, कौन बोला? वही जीर्ण धन नाम का वणिक पुत्र बोला, किम करोमि, क्या करता हूं, क्या करता हूं, पश्यतो मैं नदी तटा, मैं क्या कर सकता हूं, क्या कह रहा है, मैं क्या कर सकता हूं, मैं क्या कर सकता हूं, पश्यतो मेरे देखते देखते नदी तट से, नदी के किनारे से सेनेन मन बाज के द्वारा शिशु माने बालक को अपहृता माने अपहरण कर लिया गया। मेरे द्वारा वह बाज क्या कर ले गया है, उस शिशु का अपहरण कर ले गया है। तच्छ्रुत्वा, उसको सुन करके ते अवदन, वे बोले, कौन? वह धर्माधिकारी। भो, अरे भवताम सत्यम न अभितम, तुम सत्य नहीं बोल रहे हो, तुम्हारे द्वारा सत्य नहीं बोला जा रहा है। किम सेना मतलब क्या, बाज के द्वारा शिशु माने शिशु को या बच्चे को या बालक को, हर तुम माने हरने के लिए, समर्थ माने समर्थ, भवती माने होता है। क्या बाज बालक को हरण करने में समर्थ होता है? तुम सही नहीं कह रहे हो, इतना ही उन्होंने बात कह दी है। तो भवताम जो लगा हुआ है, भवताम आपके लिए है, सत्यम मैंने सत्य, और ना प्लस अभिहितम बराबर ना अभिहितम, यहाँ दीर्घ संधि हो जाएगी। सेनाह में यहाँ प्रथमा का एक वचन, शिशु में द्वितीय विभक्ति, हरतुम में हिरी धातु लगी हुई है, तुमुन प्रत्यय का योग बना हुआ है। समर्था में विसर्ग संधि और विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया है, भवती भवता भवंती, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप यहाँ लग गया है। आगे बढ़ो, शब्दार्थ, शब्दार्थों पर बात करेंगे। विवद मानव का मतलब होता है झगड़ा करते हुए, द्वा अपि, द्वा अपि माने होता है दो भी, तारस्वरेण का मतलब उच्च स्वर से, पश्यता का मतलब देखते हुए, प्रोवाच, प्रोवाच का मतलब बोला, अब्रह्मण्य का मतलब घोर अन्याय, और वंचिता का मतलब ठगा गया, वंचिता का मतलब ठगा गया, ध्यान रखना इस बात का। फिर आगे देखेंगे, इस प्रकार झगड़ा करते हुए, इस प्रकार झगड़ा करते हुए वे दोनों राजकुल दरबार में पहुंचे और वहां सेठ ऊंचे स्वर से बोला, मैं ठगा गया, मैं ठगा गया, घोर अन्याय हुआ मेरे साथ, मेरे पुत्र, मेरा पुत्र इस चोर के द्वारा चुराया गया है। फिर धर्म अधिकारियों ने उसको बोला, अरे सेठ के पुत्र को दे दो। वह बोला, मैं क्या करूं, मेरे देखते हुए नदी के तट से बाज द्वारा बालक का हरण किया गया। यह सुनकर के वे बोले, आपके द्वारा सत्य नहीं कहा गया है, क्या बाज बालक को हरने में समर्थ होता है? क्या बाज बालक को हरने में समर्थ होता है? ये सत्य नहीं कहा गया है आपके द्वारा। आगे देखें, आगे क्या बात क्या होती है। पांचवें नंबर का पैराग्राफ हमारा आया, चार पैराग्राफ तक हम लोग पूरा कर चुके हैं। पांचवें में लिखा है स्वअवदत भो भो श्रूयताम मद्वचा। वो कहता है, वो सह अवदत, सह अवदत का मतलब वह बोला, वह बोला, भो भो श्रूयताम मद्वचा तुलाम लोह सहस्त्रस्य यत्र खादन्ति मूषका और राजतंत्र हरेश्छ शयनो बालकम नात्र संशया। ते अपृच्छन कथम एतत् ततः सहस्रेष्टि सभ्यानामग्रे आदितः सर्वं वृत्तान्तं न्यवेदयत्। ततः न्यायाधिकारिणः विहस्य तौ द्वापु संबोधय तुलाम शिशु प्रदानेन तोषितवन्तः। नीचे अनुवाद दिया हुआ है, अनुवाद पर हम चर्चा करते हैं, लेकिन आप इसको ध्यान से देखिएगा। उन्होंने क्या कहा है कि शाह अवदत, शाह अवदत, वह बोला भो भो, संबोधन लगा हुआ है यहाँ पर, श्रूयताम, बोले सुनिए, मत बचा माने मेरे वचनों को। फिर उन्हें अपने वचनों को क्या कहा है कि तुलाम लोह सहस्त्रस्य यत्र खादन्ति मूसिका राजतंत्र हरेस्यानो बालकम नात्र संशयः, बालकम नात्र संशयः। तुलाम लोह सहस्रस्य यत्र खादन्ति मूषिकाः राजतंत्र हरेस्यनो बालकम नात्र संशयः। बोले तुलाम सहस्त्रस्य यत्र खादंती, जब लोह, जब लोहे की तराजू को हजारों, यत्र माने खादंती, हजारों मूषक जब लोहे की तराजू को खादत खाते हैं तो राजतंत्र हरिश्यानो, ये बताइए कि राज दरबार में हे राजाधिकारिणः, ये बताइए कि सेना माने बाज, हरे माने हरण कर, बालक का हरण ना माने नहीं, अत्र माने यहाँ संशय, हरण इसमें हरण नहीं कर सकते, इसमें क्या संशय है, इसमें क्या संशय है। जब मतलब लोहे की तराजू को अगर मान के उन्होंने कहा कि अगर बालक का, बालक का हरण नहीं कर सकती है बाज, तो लोहे की तराजू को भी फिर चूहे नहीं खा सकते। मतलब दोनों बातें इसमें छिपी हुई हैं। फिर ते अपृच्छतन वो कहते हैं। अब देखें यहां पर शाह प्लस अवदत, शाह प्लस अवदत दिया हुआ है, विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाएगा सो अवदत, सो अवदत दिया हुआ है, सो अवदत। तो यहां पर आपकी विसर्ग संधि। तुलाम में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, लोह सहस्त्रश में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप दिया है। क्या लगा हुआ है? षष्ठी विभक्ति का एक वचन, और यत्र अव्यय लगा हुआ है, खादति खादतः खादंती, बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, खाद धा, खाद धातु, मूसकः मूसकौ मूसकाः प्रथमा का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, राजतंत्र प्रथमा का एक वचन, हरेश छाया, हरेह प्लस सेना, हरेश सेना, सा को छा हो गया है और यहाँ विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया है। बालकम में द्वितीय विभक्ति न प्लस अत्र बराबर नात्र, दीर्घ संधि हो गई है, संशया में प्रथमा का एक वचन रूप लगा। ते माने वे, अपृच्छन माने पूछते हैं, कौन? वो धर्माधिकारी पूछते हैं, अपृच्छन। उन्होंने पूछा कथम एतत्, ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ? ततः स श्रेष्ठी, तब वह श्रेष्ठ सेठ सभ्यानाम अग्रे, उन सभी के अग्रे आदिता सर्वम वृत्तांतम, उन सभी के सामने क्या करना, सभी पूरे वृत्तांत का निवेदन करता है। ततः माने तब न्यायाधिकारिणः, न्याय के अधिकारी, तब न्याय के अधिकारी विहस्य हंसते हुए प्रसन्न मन से, तौ माने दोनों को, द्वाव अपि माने दोनों को भी, संबोध्य माने संबोधित करते हुए, तुलाम माने तुला और शिशु माने शिशु, प्रदानेन माने देने की, वो उसको तुला देने की और वो उसको शिशु देने की, तो सिद्धवंता माने आज्ञा देते हैं, उनको कहते हैं। ठीक, समझ में आ गया।
सभ्यानाम अग्रे, सप्तमी का एक वचन, आदिता में प्रथमा का एक वचन, सर्वम में द्वितीय विभक्ति, वृत्तांतम में द्वितीय, नी प्लस अवेदयत, निवेदयत। तो यहाँ पर आपका निवेदन करने की बात करें, न्याय प्लस अधिकारिण, यहाँ पर भी दीर्घ संधि है, न्याय प्लस अधिकारिण, न्याय, न्याय प्लस अधिकारिण, न्यायाधिकारिण, आ प्लस आ दोनों मिलेंगे, बड़ा आ बन जाएगा, तो बनेगा आपका न्यायाधिकारिण, न्यायाधिकारिण। दीर्घ संधि, प्रथमा का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। विहस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन, तौ में द्वितीय विभक्ति का वो प्रथमा का द्विवचन, दो अपि अयादि संधि लगी हुई है। संबोध में संबोधन करते हुए ल्यप प्रत्यय, तुला में तुला प्रथमा का एक वचन, शिशु प्रदानेन तृतीय का एक वचन रूप लगा है, तोषित वंता में बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। अन्वय देखिएगा श्लोक का, श्लोक का अन्वय, राजन, हे राजन, यत्र लोह सहस्त्रस्य तुला तुलाम मूषिका खादंती, यदि लोहे से बनी हुई तराजू को अगर हजारों चूहे खा सकते हैं तो तत्र माने वहां, सेन माने बाज के द्वारा, बालका माने बालक ने हरेत माने हर, हरण करने, हर, हरण होना चाहिए। अत्र संशय ना, इसमें इसमें कोई संशय नहीं है, इसमें कोई संशय नहीं है। अगर चूहे को वो खा सकते हैं तो निश्चित है कि तलाज वो इस, उसको भी बालक को भी चुरा सकते हैं। श्रूयताम माने सुनो, संशय माने संदेह और अग्रे माने आगे। आदिता का मतलब आरंभ से, निवेदयत का मतलब निवेदन किया, विहस्य का मतलब हंस करके, संबोध्य का मतलब समझा कर, सभ्यानाम माने सभासदों के, सभ्यानाम का मतलब सभासदों के। वह बोला, अरे मेरे वचन सुनो राजन, जहां लोहे की तराजू चूहे खाते हैं वहां बाज बालक को हर लेता है, यहां संदेह नहीं है। वे पूछने लगे, यह कैसे हुआ, यह हुआ कैसे है? फिर उस सेठ ने सभासदों के आगे आरंभ से सब वृत्तांत क्या किया, निवेदन किया। फिर न्यायाधिकारियों ने हंस करके उन दोनों को भी समझा करके तराजू और शिशु के देने से आदान प्रदान करने को संतुष्ट किया कि तुम अब एक दूसरे की त, उसकी तराजू और तुम उसका बालक दे दो और संतुष्ट हो जाओ। ठीक, चलिए चलिए आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी और हम लोगों ने यहाँ पर पूरे पार्ट को समाप्त कर लिया है। ध्यान रखिएगा, आगे का मैं बहुत जल्द आपका अभ्यास कार्य लेकर के आऊंगा। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से इन दोनों पार्टों को पढ़ लीजिएगा। कहीं पर भी कोई भी आपको समस्या जा रही हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा और अपने जितने भी मित्र हैं नाइन्थ क्लास के आपके उनको आप सभी को शेयर करते रहिएगा। ध्यान रखें, आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आपका सीबीएसई इंग्लिश मीडियम हो, हिंदी मीडियम हो, आप यूपी बोर्ड से हैं, बिहार बोर्ड से, एमपी बोर्ड से हैं, यत्र तत्र सर्वत्र कहीं से भी हो, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को देता है hundred percent free education. Hundred percent free education का मतलब ही होता है निःशुल्क शिक्षा। यहाँ पर कोई भी आपसे रुपया पैसा नहीं लिया जाता है और संपूर्ण कोर्स आपको क्रमबद्धता के साथ यूट्यूब पर दिया जाता है। बस आपको करना क्या होगा, अगर प्लेटफॉर्म पर आप नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आपको नए वीडियो की अपडेट मिलती रहे। ध्यान रखें, प्लेलिस्ट पर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे। मस्ती के साथ पढ़िएगा और मस्ती के साथ रहिएगा, दिमाग पर लोड नहीं लेना है, Magnet Brains के साथ रहना है और पढ़ते रहना है। और हाँ, जाते जाते मैं आपसे एक और बात कहूँगा, Magnet Brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार किए गए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में आपकी बहुत ही मदद करेंगे उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने में। तो जल्दी से आप संपर्क करिएगा। उसके लिए करना क्या होगा वो मैं आपको बताता हूँ। ध्यान रखिएगा, आप नीचे जाएंगे, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जिस वीडियो को आप देख रहे हैं उसी के नीचे ई नोट्स और ई बुक्स मिलेगा, तो उसकी संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं। और हाँ, अगले वीडियो तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।